नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar के बक्सर जिले के रहने वाले कांग्रेस तृणमूल के राजनीतिक सलाहकार Prashant Kishor अब Bhabanipur के वोटर बन चुके हैं। बता दें कि Bhabanipur वही विधानसभा सीट है जहां पर 30 सितंबर को उपचुनाव होने हैं और इसके लिए टीएमसी प्रमुख Mamata Banerjee इस उपचुनाव में मैदान में हैं। अगर Mamata Banerjee इस चुनाव को हारती हैं तो वो शायद बंगाल की मुख्यमंत्री सीट को खो देंगी। इसीलिए यह उपचुनाव Mamata Banerjee के लिए बेहद अहम है, क्योंकि उस चुनाव के बाद ही Mamata Banerjee बंगाल के मुख्यमंत्री के सीट पर बनी रहेगी। इसको लेकर भाजपा ने भी कई सवाल खड़े किए हैं। ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि तृणमूल अब Bhabanipur के जरिए Prashant Kishor को राज्यसभा भेजने की तैयारी कर रही है। क्या कुछ कहना है भाजपा का और क्या है इस पर तृणमूल की प्रतिक्रिया, आइए इसके संबंधित पूरी जानकारी आपको विस्तार से बताते हैं। टीएमसी ने Prashant Kishor को राज्यसभा में भेजने का मन बनाया है या नहीं, अभी इस पर पार्टी की तरफ से कुछ कहा नहीं गया है। टीएमसी के नेता सौगत रॉय ने कहा है कि अगर कोई राज्यसभा चुनाव में हिस्सा लेना चाहता है तो जरूरी है कि वो उस राज्य का वोटर हो। मीडिया से बातचीत में सौगत राय ने कहा है, मैं देखता हूं इनमें कि कुछ भी गलत नहीं है, वो एक भारतीय नागरिक है और किसी भी राज्य के वोटर बन सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर कोई राज्यसभा का चुनाव लड़ना चाहता है तो जरूरी है कि वो उस राज्य का वोटर हो। मैं उनकी योजना के बारे में नहीं जानता। जब उनसे पूछा गया कि क्या टीएमसी उन्हें राज्यसभा भेजेगी, इस पर Prashant Kishor ने कहा कि वे इसके बारे में नहीं जानते हैं। आपको बता दें कि इसी महीने टीएमसी नेता अर्पिता घोष ने पार्टी के निर्देश पर राज्यसभा से इस्तीफा दिया था। इसके बाद से यह सीट खाली है। पश्चिम बंगाल में जीत हासिल करने के बाद टीएमसी ने इंडियन पॉलिटिकल एक्शन कमेटी यानी आईपैक के साथ चल रहा अपना कॉन्ट्रैक्ट रेन्यू कर लिया था। इस कंपनी को Prashant Kishor ने लॉन्च किया था। नया कॉन्ट्रैक्टर साल 2024 के लोकसभा चुनाव तक के लिए साइन किया गया है। Prashant Kishor के Bhabanipur से वोटर बनने पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा के वरिष्ठ नेता राहुल सिन्हा ने कहा है कि महिला और पुरुष अपने करियर के लिए एक शहर में सेटल होते हैं, लेकिन यह पहला मौका है जब मैंने एक कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर को यह बात सुनी है। भारतीय निर्वाचन आयोग को इस बात की जांच करनी चाहिए कि क्या उनका नाम bihar के शहर से हट गया है। चुनाव आयोग की वेबसाइट के अनुसार ही Prashant Kishor को 59वां विधानसभा सीट Bhabanipur के मतदाता के तौर पर मान लिया गया है। प्रदेश भाजपा ने शनिवार को कहा कि पश्चिम बंगाल के हालिया चुनावों में Mamata Banerjee के नेतृत्व वाली पार्टी के चुनाव सलाहकार रहे Prashant Kishor को Bhabanipur निर्वाचन क्षेत्र में मतदाता के रूप में नामांकित होने के कारण उन्हें बहिरागतो कहा जा सकता है। भाजपा मीडिया प्रकोष्ठ के प्रभारी सप्तऋषि चौधरी ने बंगाली में ट्वीट किया है कि आखिरकार Prashant Kishor Bhabanipur के मतदाता बन गए, इसीलिए हमें यकीन नहीं है कि बंगाल की बेटी अब बाहरी मतदाता के पक्ष में है या नहीं। मुख्यमंत्री Mamata Banerjee टीएमसी और टीएमसी प्रवक्ता कुणाल घोष के आधिकारिक खातों को टैग करते हुए ट्वीट में हाल के विधानसभा चुनाव के प्रचार के लिए पश्चिम बंगाल के बाहर से आने वाले भाजपा नेताओं को तृणमूल द्वारा बहिरागतो टैग का उल्लेख किया गया था। Prashant Kishor जो तृणमूल कांग्रेस के सलाहकार रहे हैं, उन्होंने Mamata Banerjee के निर्वाचन क्षेत्र Bhabanipur से मतदाता के रूप में नामांकन कराया है। Bhabanipur वही विधानसभा सीट है जहां 30 सितंबर को उपचुनाव होने हैं। Prashant Kishor ने बताया कि वो फिलहाल ब्रेक पर चल रहे हैं और आगामी चुनावों से खुद को दूर रख सकते हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि Prashant Kishor के किसी भी पार्टी के लिए रणनीति बनाने की संभावनाएं नहीं हैं। हालांकि पिछले कुछ समय में पीके के कांग्रेस में शामिल होने की अटकलें लगाई जाती रही, लेकिन अब तक इस पर कोई भी फैसला नहीं हो सका है और अटकलें भी लग रही है। महीने की शुरुआत में Prashant Kishor के करीबी सूत्रों ने बताया था कि उन्होंने ब्रेक लेने का फैसला किया है और अगले साल मार्च से पहले वह कोई भी असाइनमेंट नहीं लेंगे। सूत्र ने यह भी कहा था कि वे अगले साल तक किसी भी पार्टी के अंदर या बाहर से कोई भूमिका नहीं निभाएंगे। साथ ही पीके ने ऐलान किया था कि वह जो भी काम करते आ रहे हैं अब वो नहीं करेंगे। बता दें कि बंगाल के Bhabanipur विधानसभा सीट पर 30 सितंबर को उपचुनाव होने हैं और इस पर Mamata Banerjee की पैनी नजर टिकी हुई है। Mamata Banerjee इस उपचुनाव में मैदान पर हैं और अगर वो इस चुनाव को जीतती हैं तभी वो बंगाल की मुख्यमंत्री की सीट पर बनी रहेंगी अथवा उनसे उनकी कुर्सी छीन ली जाएंगी। इसके साथ ही टीएमसी इस रणनीति पर है कि राज्यसभा Prashant Kishor को भेजा जाए Bhabanipur का वोटर बनाने के जरिए। इस पर Prashant Kishor ने अपनी कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की है और उन्होंने कहा है कि वो अभी आगामी चुनावों से खुद को दूर रख रहे हैं और वो फिलहाल ब्रेक पर है। टीएमसी ने भी इस पर अपनी कोई साफ प्रतिक्रिया स्पष्ट नहीं की है। टीएमसी ने अब इस पर आधिकारिक घोषणा नहीं की है कि क्या वो Prashant Kishor को राज्यसभा भेजेगी। अभी के लिए बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे news4nation में। नमस्कार।